So hello everyone, welcome back to my youtube channel Btechwala. So in this tutorial we are discuss that how to take input from user in Java. इस ट्यूटोरियल में हम लोगों ने हम लोग देखेंगे कि हम लोग JAVA में यूज़र से कैसे इनपुट लेते हैं। लास्ट ट्यूटोरियल में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि ऑपरेटर्स क्या होते हैं JAVA में, और अगर आपने वो वीडियो वॉच नहीं की है तो आप वॉच कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन लिंक मैं आपको दे दूँगा बॉक्स में। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो JAVA में क्या होता है कि हम लोग <clears throat> यूज़र से इनपुट लेने के लिए हम लोग स्कैनर क्लास का यूज़ करते हैं। स्कैनर क्लास का यूज़ करते हैं। Scanner class is use to take input from user, ठीक है, जो कि JAVA के यूटिल पैकेज के अंदर होती है। तो मतलब कि जब भी हम लोग स्कैनर क्लास को यूज़ करेंगे तो हम लोगों को इंपोर्ट कराना पड़ेगा JAVA डॉट यूटिल पैकेज, ठीक है, जो कि इसका सिंटेक्स ये होता है, ये तो जो कि स्कैनर क्लास जो होती है वो इस पैकेज के अंदर होती है। पैकेज क्या होता है? पैकेज क्या होता है कि देखो, पैकेज वो चीज़ होती है जहाँ पर बहुत सारा कोड लिखा होता है और उस कोड को हम लोग इम्पोर्ट कराते हैं अपने प्रोग्राम में, उस कोड को यूज़ करने के लिए। तो चलो भाई प्रैक्टिकल से समझते हैं। Control N, control S, scanner user input dot Java. So हम लोगों की एक क्लास बना दी गई है। अब इधर हम लोग मेन फाइल मेन फाइल हम लोगों की आ गई है। अब हम लोग इसमें सबसे पहले स्कैनर क्लास लगाएंगे। स्कैनर क्लास देखो, जैसे मैंने स्कैनर लिखा, एस सी लिख पाया, वैसे ही आगे स्कैनर JAVA डॉट यूटिल, मतलब कि हम लोगों को ये पैकेज पहले अपने प्रोग्राम में इंपोर्ट कराना होगा। तो जैसे ही मैंने इधर पे क्लिक किया, इस पे एंटर मारा, तो देखो हम लोगों ने अपने आप ही automatically Java dot util dot scanner import हो गया पैकेज, ठीक है। और स्कैनर क्लास लिख दी। अब स्कैनर के बाद हम लोग एक एस सी वेरिएबल, ये एस सी, उसका न्यू, देन स्कैनर सोर्स में हम लोग सिस्टम डॉट इन कुछ इस तरह। तो देखो सबसे पहले हम लोगों ने स्कैनर क्लास को इंपोर्ट करा दिया। उसके बाद हम लोगों ने इधर पे एक ऑब्जेक्ट बनाया स्कैनर, जिसके एस सी नाम का एक ऑब्जेक्ट बनाया है। फिर उसके अंदर हम लोग जैसे JAVA में सिस्टम डॉट आउट से हम लोग आउटपुट प्रिंट कराते थे, ऐसे ही इधर पे इनपुट लेने के लिए सिस्टम डॉट इन का यूज़ करते हैं। तो अब हम लोग कोई भी अगर हमें मान लो नेम प्रिंट कराना है तो हम लोग देंगे स्ट्रिंग। स्ट्रिंग हम लोगों ने डिस्कस किया था डेटा टाइप्स में, स्ट्रिंग यूज़र नेम, is equal to हम लोगों ने ऑब्जेक्ट क्या दिया था एस सी डॉट नेक्स्ट ठीक है? तो अब हम लोगों का कुछ इस तरह हुआ इधर पे कि हम लोगों ने यूज़र नेम जो दिया था, ठीक है? तो हम लोगों ने ऑब्जेक्ट बनाया था ये एस सी एस सी नाम का तो हमने अपना जो यूज़र नेम है वो इसमें हम लोगों ने स्टोर करा दिया है, ठीक? तो अब हम लोग इसको प्रिंट कराएँगे। System dot out dot print L N इधर पर हम लोग करा देंगे यूज़र नेम प्रिंट। चलिए इस कोड को रन करते हैं। कुछ इस तरह आया तो अब हम लोग डालेंगे नेम, मैंने डाला है हरी यादव। तो हम लोगों का इधर पे हरी ले लिया है क्योंकि इधर पे हम लोगों ने एक स्पेस दे दिया था। तो कोड को फिर से रन करते हैं। मैं डालता हूँ विजय, तो देखो विजय प्रिंट हो गया इधर पे। तो ऐसे JAVA का हम लोग स्कैनर क्लास यूज़ करते हैं और इसी के थ्रू हम लोग अगर हम लोगों का कोई इंटीजर वैल्यू देनी तो इधर पे इंट हम लोग कर देंगे और मैं आपको करके दिखाता हूँ इंट आफ्टर ने इधर पे नेक्स्ट इंट दे देंगे, ठीक है, जो कि JAVA में एक इनबिल्ट फंक्शन होता है। और उसके बाद हम लोग इधर पे वैल्यू दे देते हैं क्योंकि यूज़र नेम अच्छा नहीं लगेगा अगर हम लोग इंटीजर वैल्यू देंगे। वैल्यू दे दी, आफ्टर then run कराते हैं इस कोड को। तो अब मैं इधर पे दूंगा फोर फाइव सिक्स, तो देखो फोर फाइव सिक्स इधर पे प्रिंट होके आ गया, देखो आप लोग। तो ऐसे हम लोग JAVA में यूज़र से इनपुट लेते हैं स्कैनर क्लास के थ्रू। बहुत ईजी है, कोई बहुत हार्ड टॉपिक नहीं है, आप लोगों को तुरंत समझ आ जाएगा। तो आज का टास्क हम लोग करेंगे, आपके लिए टास्क है स्कैनर क्लास की यूज़ से write a program to create a calculator calculator by take input from user, ठीक है। तो आज का हम लोगों का टास्क ये है कि आप लोगों को एक प्रोग्राम बनाना है जिसमें कैलकुलेटर बनाना है और यूज़र से इनपुट लेके वो ऑपरेशंस करवाने हैं। तो इसमें देखो दो चीज़ें थोड़ा आपको ऊपर का बता देता हूँ मैं, हिंट दे देता हूँ। जैसे सबसे पहले इसमें हम लोग ऑपरेटर्स का यूज़ करेंगे, कैलकुलेटर बनाएंगे तो हम लोगों को ऑपरेटर्स का यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि देखो प्लस माइनस डिवाइड मॉडुलस ये सब होगा तो ऑपरेटर्स का यूज़ होगा। और इधर पे फिर दूसरा स्कैनर क्लास का यूज़ होगा क्योंकि यूज़र से इनपुट लेना है, ठीक है, फॉर इनपुट, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया और अब आप लोग अपना कैलकुलेटर बना सकते हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो hit the like button and subscribe to my YouTube channel btechwala. Thank you everyone.